पावभाजी बनाने के लिए देखिए मैंने मतर, आलू, गाजर, फूल गो भी और थोड़ा सा वीटरूट लिया हैं हम क्या करेंगे इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे नमक डालके और इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे देखें पानी डालके हम क्या करेंगे कूकर में पांच जिटी लगा देंगे उसके बाद हम उसके बाद तड़का लगाने की तैयारी करते हैं प्रेंड्स पाव भाजी के लिए भाजी जो बनाएंगे उसके लिए मैंने प्याज लिया है दो प्याज छोटा-छोटा काट दिया है यह कैट्सी कम लिया है इसे भी छोटा-छोटा काट दिया है थोड़ा सा हरादुनिया लिया है हाप निम्बु लिया है क्वाटिटी अग में गौधर ग्राइड कर दिया है और मसालों में मैं न लिया है हल्दी। थन्य पाउड़। प्लेटर शाधा। नमक लिया यह जब लियRE है। यह पाववाजी मसाला। और बटर जरूरी है। बटर के लिए हम क्या करेंगे। अमूल बटर लिया है। आप कोई भी बटर ले डालेंगे ताकि जो हमारा बटर जलना जाये प्याज पकने के बाद हमने जो हरीमिर्चि अध्रक लेशन का पिस्ट बनाया है उसको हम Kinder सुम अइड़ करेंगे लेकिन हम प्याज को पहले अच्छे से पगने देंगे देखेिए फ्रेंड्स प्याज हमारा आधा पग गया है और हम क्या करेंगे जो हमने क्याक्चिकं लिया है क्याक्चिकं एकदम जरूरी है पाव भाजी में जूरा अगर आःची गुना रहे हो तो इसे ही सारा flavor और taste आता है, तो friends हमेशा पाव भजी बनाने के time क्याक्सी कम को तो आप ready रखना साथ है, अभी क्या करेंगे friends, मैं medium frame में ही भी बना रही है, तको चीज़ों यो हम medium frame पे ही करेंगे, हमारा प्याज आख पग दिया था, अभी similar mix को भी हम प्याज के साथ थोड अच्छे से पग गदे है, अभी हम क्या करेंगे, हमने जब कस्तूरी मेठी लिया था तो कस्तूरी मेठी को हम क्या करेंगे, ये तेल में ही fry कर देई तो इसे क्या होगा, बगोत अच्छा तेल डेल सोल flavor आएबाद में भी आप भाजी करने के बाद भी इसको दॉय्ब में स अच्छा flavor आता है, फिर मैं फ्रेंट्स क्या करूंगी, कस्वी में तो डाल दिया है मैंने, अभी में इसमें जो हमने अध्रक लेसुन और हरी मेची को दरदर अपीसा था, वो में इसमें डाल रेते हैं, इसमें डाल ते अध्रक लेसुन को दो मिनिट्स तक, लो मिडियूम फ पकाना है फ्रेम हाई करेंगे तो आपका जो अध्रक लेशन जल सकता है और टेस्ट खराब हो जाए तो फ्रेम हमेशा इसको मेलियम फ्रेम पर रख कही अध्रक लेशन को दो मिनिट तक पकाना है देखिए अभी हमारा अध्रक लेशन जो अच्छे से पक गया है हम क्या करेंगे अभी इसमें थोड़ा साथ तेल है तेल आपको दीख रहा होगा इसमें हमने जो ड्राय मसाला सब लिया था हल्दी और पावाजी मसाला यह सब हम इसमें ऐड कर देंगे धन्या पावडर हल्द हो जाएगा नहीं तो अलग से अपको पानी डालके उसको मसाला जलना जाये सोचके पानी डालना पड़ेगा लेकिन नेल में हम मसाला को अगर करेंगे तो अच्छा टेस्ट आता है एक मिनिट बस लो मिडियोम फ्रेम पे मसाला को भी अच्छे से फ्राइग कर देंगे इसलिए हमेशा बटर थोड़ा बाजी में ज्यादा डालिएगा देखी मसाला हमारा पग गया है अभी हम क्या करेंगे जो टमाटर लिया था टमाटर को डाल को डाल के टमाटर को डाल के फेंस क्या करेंगे अच्छे से इसको सोब्त होने तो हम पकाएंगे टमाटर को चाहे कि हम टमाटर पकने तक wait करेंगे उसके बार जो हमने boil किया ताफ लेजिटबल्स इसमें डालेंगे देखिए फ्रेंड्स टमाटर जो हमारा थोड़ा सोफ्ट हो गया है मैंने बार-बार चला के इसको पकाया है इस तमाटर को अभी फ्रेंस क्या करेंगे इसी मसाले में हम थोड़ा सा हरा धन्या डाल देंगे इससे अच्छा फ्लेवर आएगा तो देखिए फ्रेंस यह मेरा का पाव भाजी है ना सब जो जैसे बनाते हैं उससे थोड़ा अलग है और यह बहुत अच्छा बहुत टेश्टी बनता है दे मैंने इसमें एड कर दिया है और एड करने के बाद इसको हम क्या करेंगे जो मसाला है ना मसाले के साथ पहले अच्छे से मिडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे अभी इसको मैश नहीं करेंगे इसमें अभी कोई पानी नहीं डालेंगे इसको थोड़ा सा पानी सुखन करेंगे देखिए मैंने मिक्स कर दिया है हाई मेडियम फ्रेम पे इसको अब थोड़ी दो मिनिट चलाती हूं उसके बाद मैशर लेके पटेटो मैशर लेके उसको मैश करेंगे की देखिए फ्रेंड्स हमारी भाजी कितनी कलर फुल दिख रहे है और अच्छा बहुत अच्छा तेस्ट है तो फिर क्या करेंगे फ्रेंड्स अभी मैने एक पोटेटो मैशर लिया है हम क्या करेंगे इसको मैश करेंगे अच्छे से मैश कर देंगे उसके बाद thôड़ा फ्रामे अगर पानी जैसे चाहिए तो हम क्या करेंगे फ्रेंट इसमे थोड़ा थोड़ा पानी देके इसको पतला करेंगे ये जो सारे वेजिटेबल्स को अच्छे से मैश कर देंगे देखे, मैश कर रहे हूं धीरे धीरे ये पुरा थीक होता जाएगा और फिर इसमें हम क्या करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसको एक प्रॉपर भाजी बनाएंगे देखें इससे आपको मैश करना है पूरा सारी सबजियां मिक्स होने तक देखें फ्रेंट्स अभी मैंने वेजिटेपल्स को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करके पोटाइटो मेश से अच्छे से मैश कर दिया है अभी फ्रेंट्स ये बहुत थिक है ये पाओ के साथ खाने के लाइक अभी नहीं बना है लेकिन हम क्या करेंगे फ्रेंट्स थोड़ा पानी एड़ करेंगे पानी एड़ करके उसका सीट करेंगे देखिए Nabin on याम क्या करेंगे इसनिकने इसमें घुंडेज तर्ड फाल ले करना हम इसको अच्छों से मचाअ आप जान किस्याइए तुब करना अको को अबी वह चासशे अधोना प्राजी से बाते हैं लेकिन ज्यादा पतला नहीं करना है और पकाना है आप मैंने आधा नम्भू किया है कम कौण्टिटी हैं आप ज्यादा नम्भू एक निम्भू कर सकते हैं आप आड़ है इसमें तो इससे ठोड़ा हम पकने देंगे मिक्स कर 레ack flying करेंगे में अभी करेंगे 11LR के बाद हमारा इसका है मसाला के बाद हम डालेंगे की सल्फ मसाल अभी इसमें अड करेंगे थोड़ा सा बननी के बाद अभी हमारा यह भाजी जो है अच्छे से बग गई अब क्या करेंगे हम जो हमने सीक्रेट मसाला लिया है किचन किंग मसाला इसको क्या करेंगे हम भाजी में डाल देंगे फ्रेंट्स ये मसाला शायद कोई डालता या नहीं है पता नहीं लेकिन मैं इसमें जब भी भाजी बनाती हूं ये मसाला डालती हूं ज्यादा मैं बटर दालती हूं ताकि ये भाजी का पेस्ट को बहुत अच्छा हूं देखिए अभी मैंने ये किछन किंग मसाला डाल दिया है अब इसको 1 इसको एक मिनिट मसाला डालए के बाद हम जारत हैं नहीं पकाएंगे इसको क्या करेंगे एक मिनिट पकाके बास निकाल देंगे देखे मैंने थोड़ा सा हराधनिया भी डाल दिया है बहुत अच्छा दिह रहा है हमारा भाजी पाव के साथ खाएंगे तो एक बार आप खाएंगे तो उंगली चाटते ही रिज जाएंगे और बार बार बनाने का आपको मन होगा तो चलिए फ्रेंट्स हम प्लेटिंग करके देखते हैं हमारा पाव भाजी कैसे बना है देखे फ्रेंट्स पाव भाजी हमारा रेडी हो गया है भाजी को आप पाव के साथ भी खा सकते हैं आप चफाती रोटी फुलका के साथ भी खा सकते हैं पूरी के साथ भी खा सकते हैं भाजी बहुत टेस्टी बना है और फ्रेंड्स यह जो पाव है ना कोई बीना बटर लगाए खाते हैं आप तवे पे बटर में सेख के भी खा सकते हैं इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है अगर फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक और स